नमस्कार मित्रो आई वीडियो मा अपने धोरंदस हिंदी विशे ना आएंपी प्रश्णो एललेके ब्वाणी परिक्सा माटे नवी पेपाइस्ट्रेल प्रमाणे ना आएंपी प्रश्णो आए वीडियो मा जोवाना छिये तो सव प्रथम चे विभाग ए ये पहलो प्रश्णा छे उजयाई नीकी राज्य सभाखा प्रत्यक विखती काली दास को किस लिए जानता है तोहीं चार विकल्प अपमा आएला छे तेवा बीजो प्रश्णा सुधा कुलकानी ने अपनी पढ़ाई किस छेत्र में की थी बुढी काके को पटलो पर जूठी पूडी के टुकडे खाता देखकर कौन सन रह गया तो आरिते आयम पी प्रश्णा अपमा आएला छे वीडियो ने हजूसुदी सस्क्राब ना करे होई तो लाइक अने सस्क्राब करी देजो जेना करने एजू केसे ने लगता वीडियो सवथी जड़ पी जोई सकाई तेर बाद छे सही विकल्प चुन कर रिक्त स्थैनों की पूर्ती कीजिये च्वाथो प्रश्णा प्राचिंग खाली जग्याने जीवन की समयश्या को ठीक से समझा था तो अहीं ब्याव अप्सोन अप्पमा आईला छे तेबद पांच मों प्रोश्णा उर्जय कभी नश्ट नहीं होती पर उसका परिवर्तें किया जा सकता है छो मल्लिका की माको खाली जग्या की चिन्ता रहती है तो वीडियो स्कीप करें या प्रश्णा तमें वांची सको छो प्रश्ण नम्बर साथ राम प्रसाद बिस्मिल्मने वकालत नामे पर पीटा जी के हस्ताक्सन नहीं किये क्यूकि तो हैं त्रण अप्पमा आईला छे रमेस निमेस नरेस और अविनास अंसन पर ब्याठे थे क्यूकि त्या बद्नाव एक नई सुरुवात के दो वेगिनानिकों के नाम त्या बाचे दस्म प्रश्ण मालती के मन में बिन्दू के प्रतिक क्या आसंका हुई अग्यार पंडिस साधी रम के बचाई हुई असी रूपय किस में खर्च हो गए तो आखुबा जहा महत्वन प्रश्ण हता त्या बाचे प्रश्ण नमबर बार हमारे देश में किस प्रकार जागरूती आ सकती है अथवा मल्यकार ने दंतुल को हरिन सावक के लिए हठ न करने के लिए क्यों कहा तेर साक्षतकार में सुधा ने अपनी द्रढता का परिचे केसे कराया अथवा आदमी का जीवन उसकी अपनी व्यक्तिगत जाइदत क्यों नहीं है चवद हम क्यों एसी चीज खाए जो सबको नहीं मिलती इससे तो चोरी की भावना को जन्म मिलता है तो ते आग पंक्तियों नो आसाई पश्ट करवानू छे मुझे इस मकान से लगाव है क्योंकि जब इसकी निव तयार हो रही थी तब मैंने स्वेच्छा सहाथ बढ़ाया था तयावादायचे विभाग बी पज्द्य विभाग विभाग बी माँ प्रश्णों जोईए आठ सिद्धी और नव निद्धे का सूख केसे प्राप्त होता है तो आहीं चार आप्सोन आप्पमा आएला छे तेमाथी साचों विकल्प सोधीने लखवा नुरे से मोती और धागा किसका प्रतिक है सत्तर अमर नाथ की गूफा कहा है अढ़ार बुख लगने पर खाली जग्या जड़ियों में दबे पाउ चलता है तो आहीं ब्याव अप्सोन आप्पमा आएला छे ओगनिस पाहलिया मुकरिया के रचना कार खाली जग्या है वीस देवताव के साथ खाली जग्या वन से गुजर रहा था तो आहीं विकल्प आप्पमा आएला छे त्यावा चे प्रस्ण नमबर एक वीस मीरा को अपने सद्गुरु पर आपार स्रज्जा है और खाली जग्या तो हीं त्रण विकल्प आप्पमा आएला छे बाविस कोटी कोटी कंठों से निकली तेविस कावी का कहना है की आज समस्त विश्वक के लोगों का जीवन तो त्रण विकल्प आपेला छे त्याबा च्वाविस जन्म भूमी में भारत की किन नारियों की बात बाताई गई है पच्चिस साधू का दिखावा केसा है प्रस्ण अबा च्वाविस तोते के उत्तर का इंद्रदेव पर क्या प्रभाव पड़ा और उसका फल क्या हुआ 26 मों प्रस्ण चे तोते के उत्तर का इंद्रदेव पर क्या प्रभाव पड़ा और उसका फल क्या हुआ त्याबा चे तेना अथ्वा वाड़ो प्रस्ण न फेरने पर रोटी गोडे वर पान की क्या हालत होती है त्याबा 27 मों प्रस्ण चे भुक काविया का केंद्रे वीचर पश्ट कीजिये तेना अथ्वा मा छे साधू उपदेश काविया में काका हाथ रसी ने कीस पर व्यं किया है 28 पंक्तियों का आसे पश्ट कीजिये हम हे नव युक के योग्रदूत हम काल जलती नाविक अभूत हम सामिय दिपके नव प्रकास हम विज्यों मांदबी क्रांती पूत हे प्रदिप्त गतिमान जागो और जगाओ तेना अथ्वा मा छे सत की नाव खेवट या सत गुरू भव सागर तरी आयो तो पंक्तियों नो आसे पश्ट करवानों छे तेवद आये छे विभाग सी एला के व्याकरन विभाग आहीं व्याकरन विभाग ना प्रश्णों जोईए तो काहावत का अर्थ पश्ट केजिये मुख में राम बगल में छूरी तो खुबा सरर केहवा छे दो पाहाडों के बीज की जमिन सब्दा समुमाटे एक सब्दा आप पानों छे तेवचे 31 संदी छोडिये अनिवे सन 32 संदी को मिलाईये वीर वत्ता उचेत 33 और से देकर वाक्या में प्रवक कीजिये लेके मुखावरे काहट देकर वाक्या में प्रवक कीजिये उनली मारकर ब्याठना 34 तपन गुन्वंद वीरोधी सब्दा लखवाना छे तेवचे परियाय वाचे सब्दा लिखे मवेसी सुष्ट तेवद आगर चे आवचे आडदरिस सब्दो के भावचे संगना लिखे बदलना उडना तेवद वीसेशन मकमल बर्प तेवद आवचे कर्तुत वाचे क संगना लिखे रून डाग तेवद समास पहचानिये पुईनने भूमी आजीवन तो आरीते तेना जाबो लख़ना रेशे हवे आवचे विभाग D इलगे लेखन विभाग संग्सिर्टीपणी लिखे DTP, Dex Top, Publishing तेना अथवामा छे आकास वाणी तेवद आवचे परिचेत को पढ़क नीचे दिये गे प्रश्णों के उतल लिखे तो हैं एक फक्रों आपमा आयलो छे तेमा थी आ नीचे ना प्रश्णों ना जवाब सोधी नी लखवाना छे लेखक का हदे कब फटता है संसर के सारे सूख केसे होते है मनुषे का सब कुछ कब नश्ट हो जाता है संस्कूति का सार क्या है जीवन की कला कौन सिखाता है इस परिच्चेत को उचिक सीर्षक दीजिए तो प्रश्णों ना जाब लखी तेनी विवग्गे सीर्षक आपानू छे तेवादावेचे पत्र लिखन ते पन्मप्रश्ण अस्टोक वीला कुबे नगर राजकोट ओगण चालिस पांच 003 से राकेस सा परिक्सामे औस सफल हुए अपने मित्र सुभस दवेको आस्वसन पत्रा लिखता है तेवादाईचे कहाणी लिखकर सीर्षक एवं बोध लिखे तो कहाणी लखी ने कहाणीनू सीर्षक और तेनू बोधबन लखो नुरेशे तो ही मुद्धा आपिला छे एक बक्री का बच्चा नदीके किनारी पानी पीना एक भेड़े का देखना खाने के इच्छा तो आरीते तमे मुद्धा वाँची ने कहाणी लखी सको छो तेवाद आईचे पंचान्व प्रश्ण एलके नीबन लेखन यदी में परिक्षक होता तेना आथवामा छे मेरी प्रिये रूतू तेवाद नीबन छे स्त्री ससक्ति करान तो आहातु धोरन दसनु बान्नी परिक्षानू हिंदी विशेनु प्रश्ण पत्र आवज एजू किसे ने लगता वीडियो जुआ माटे चानलने सस्क्रेब जरू ठेकर जो